जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए percentage का रिवीजन वीडियो लेकर के आया हूं और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने के पहले आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों। तो चलिए देखते हैं क्या करा है। पहले कुछ पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों। कह रहा है अगर प्रतिशत ज्ञात करना हो तो 100 से गुना किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, पचास रुपये का दस कितना परसेंट है, तो दस बटा पचास गुने सौ, सौ से गुना किए हम, ठीक है, तो पचास दूनी सौ और दस दूनी बीस परसेंट इसका आ गया। उसी तरह है दूसरा पॉइंट है आपका, प्रतिशत दिया हो तो सौ से भाग दिया जाता है। जैसे देखिए यहाँ प्रतिशत दिया हुआ है, ठीक है, जब यहाँ प्रतिशत दिया हुआ है तो हम साठ का बीस परसेंट कितना है, तो साठ गुने बीस और percentage जब दिया हुआ है तो बटा में सौ लिख दिया। अब काट दीजिए, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, तो छः दूनी बारह आया। चलिए ये आपका पॉइंट है समझने के लिए दोस्तों, बेसिक। अब चलिए प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। देखिए अब पहला प्रश्न देखिए आप, अगर आप लोग मेरा पिछला वीडियो सारा देखे होंगे दोस्तों तो सारा का सारा प्रश्न जो है चुटकियों में बच जाएगा आपका, और नहीं देखे होंगे तो देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न कह रहा है, एक कर्मचारी की मजदूरी में बीस परसेंट की कटौती की गई, यदि उसकी मजदूरी को पहले की मजदूरी के बराबर लाना हो तो उसे कितने परसेंट की वृद्धि करनी होगी। चलिए सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, जब भी percentage की बात होती है तो सौ परसेंट में बात होती है। कितना बात होती है दोस्तों, तो सौ परसेंट में। तो बीस परसेंट कटौती की गई तो पहले सौ परसेंट होगा और अब जो है सो बीस परसेंट की कटौती की गई, ठीक है, तो कितना अंतर कितना हो गया, तो अस्सी परसेंट की। और बोल रहा है कि यदि उसकी मजदूरी पहले की मजदूरी के बराबर लाना हो तो उसे कितना परसेंट की वृद्धि करनी होगी, तो कितना करना होगा, तो बीस परसेंट करना होगा, तो कितना में, अस्सी में करना होगा। तो अस्सी परसेंट में वृद्धि बीस, तो सौ परसेंट में वृद्धि कितना करना होगा, तो बीस बटा अस्सी गुने सौ, बस इसको काट दीजिए, बीस चौक अस्सी और चार से काटेगा इसको तो पच्चीस परसेंट आ जाएगा। कितना आएगा दोस्तों, तो पच्चीस परसेंट आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों। चलिए, लेकिन पूरा का पूरा सिंपल नहीं है, <laughs> जरा आगे बढ़िए, देखिए आप भागिए नहीं अभी।
देखिए दूसरे प्रश्न को देखिए, यदि नीता के वेतन सीता के वेतन से 25 परसेंट अधिक है तो रीता का वेतन नीता के वेतन से कितने परसेंट कम है? नीता का वेतन रीता के वेतन से 25 परसेंट कम है। समझिएगा इसको, नीता का वेतन रीता के वेतन से 25 परसेंट अधिक है तो रीता का वेतन कितना होगा? तो रीता का वेतन 100 होगा। और नीता जब बोल रहा है कि नीता का वेतन रीता के वेतन से 25 परसेंट अधिक है तो रीता नीता का वेतन रीता के वेतन से, तो री सॉरी नीता का वेतन नीता का वेतन कितना होगा? तो 125 हो जाएगा। ठीक है, अब बोल रहा तो रीता का वेतन नीता के वेतन से कितने परसेंट कम है? रीता का वेतन नीता के वेतन से कम है। अब कम देखिए यहाँ पर कितना कम है, तो 125 में 100 घटा दीजिए, कितना कम है? 25 कम है। अब बोल रहा है कि वेतन नीता के वेतन से कितने परसेंट कम है। ठीक है, रीता का वेतन नीता के वेतन से कितने परसेंट कम है। तो देखिए इसको क्या करेंगे, सो सिंपल सा है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये जो है 125 में 25 कम है तो 100 में जब भी percentage निकाला जाता है तो 100 में निकाला जाता है, तो 25 बटा 125 गुने 100। हम शॉर्ट में लिख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि एग्जाम में आपको लंबा लिखना है नहीं, जितना से जितना शॉर्ट में आप लिखिए। तो 25 25 125 और 5 से काट दीजिए इसको, तो कितना आ गया? तो 20 परसेंट आ गया। ठीक है, कितना आया दोस्तों? तो 20 परसेंट। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो 20 परसेंट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तीसरा प्रश्न देखिए, ये रिवीजन वीडियो है आप लोगों का, ठीक है, और दो तीन क्लास में मैं पूरा रिवाइज करवा दूंगा आप लोग को। आप लोग पूरा वीडियो देखिए, आप लोग को बहुत सारा का सारा चैप्टर मैं पढ़ा दूंगा और रिवीजन वीडियो मैं लाऊंगा सारा का सारा, ताकि एक बार रिवीजन भी हो जाएगा दोस्तों। देखिए तीसरा प्रश्न क्या रहा है, एक वस्तु का विक्रय मूल्य 20 परसेंट कम करने पर उसकी बिक्री में 80 परसेंट की वृद्धि हो गई, तो उसकी कुल बिक्री वास्तव में कितनी प्रभावित हुई? ठीक है, तो सिंपल सा है, देखिए क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है। एक वस्तु की विक्रय मूल्य 20 परसेंट कम की गई, तो जब भी percentage की बात होती है तो 100 परसेंट में बात होती है, तो 20 परसेंट कमी की गई तो 80 हो गया। और फिर बोल रहा है कि उसकी बिक्री में 80 परसेंट की वृद्धि की गई तो 180 हो गया, और बटा में 100 दे दीजिए और 100 इसको काट दीजिए, जीरो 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 जीरो। अब 18 से 18 को 18 से 8 को गुना कर दीजिए, कितना आ जाएगा? तो 144 आ जाएगा।
अब बोल रहा है कि उसकी बिक्री वास्तव में कितने कितनी प्रभावित हुई, तो 144 हो गया और पहले कितना था, 100 था। जब भी percentage की बात होती है 100 में होता है होती है, तो कितनी प्रभावित थी, तो 44% की वृद्धि हो गई, क्योंकि 100 से ज़्यादा है तो 44% की वृद्धि हो गई। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा प्रश्न है आपका, एक आयत की लंबाई में 12% की और चौड़ाई में 10% की वृद्धि हो जाती है तो उसके क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। चलिए देखिए, लंबाई में 12% की, तो 12% की वृद्धि होगी तो 112 हो गया। जब भी percentage की बात होती है तो 100% की बात होती है, तो 100 प्लस 12 हम इसको जोड़ दिए हैं गुने। फिर बोला है चौड़ाई में 10% की वृद्धि हो गई तो 10% तो 110 हो जाएगा। एकदम सिंपल में लिख रहे हैं दोस्तों, क्योंकि आप लोग देखिए कंपटीशन का तैयारी करते हैं, लंबा लिखिएगा, यहाँ आदत बना रहेगा लंबा लिखने का तो वहाँ भी आप लंबा लिखने लगिएगा, यहाँ शॉर्ट लिखने का आप आदत बनाइए। ठीक है, तो चौड़ाई में 10% की वृद्धि हो गई तो 110 और बटा 100। अब कटिए ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, सॉरी ये नहीं कटेगा, हाँ कट जाएगा, काट दीजिए दो पचे दस, ठीक है, और दो पचे दस और दो छके बारह, और कटेगा दोस्तों, देखिए और कटेगा कि नहीं, तो नहीं कटेगा। अब छप्पन को ग्यारह से गुना कर दीजिए, छप्पन को ग्यारह से कितना आ जाएगा, छप्पन छप्पन, ये छः छः पाँच ग्यारह, पाँच एक छः, छः सौ सोलह, छः सौ सोलह, छः सौ सोलह बटा ये पाँच आ गया। अब इसको जब आप डिवाइड कीजिएगा, भागा दीजिए, इसको मिटा लेते हैं पहले, एक मिनट थोड़ा सा वेट कीजिए दोस्तों। ठीक है, अब 616 में आप डिवाइड कर दीजिए पाँच से, तो कितना आएगा, पाँच एक बचा, ठीक है, पाँच दूनी दस, एक पाँच दिया पंद्रह, एक फिर बच गया, एक जीरो बैठाइए, पॉइंट बैठाइए। मैं आप लोग को बच्चों की तरह समझाता हूँ, आप समझने का कोशिश कीजिएगा। ठीक है, पाँच दूनी दस, ये हो गया। अब कितना आया, एक सौ तेईस पॉइंट दो आया। अब एक सौ तेईस पॉइंट दो, ठीक है, और कितने परसेंट की वृद्धि हुई, तो सौ परसेंट था पहले, ठीक है, तो सौ परसेंट था, तो कितना बढ़ा, तेईस पॉइंट दो परसेंट। कितना बढ़ा दोस्तों, तो तेईस पॉइंट दो परसेंट आपका वृद्धि हो गई। तो सही आंसर हो जाएगा सी नंबर। आपको इतने सिंपल मैं समझाने का कोशिश करता हूँ, लंबा नहीं करने का कोशिश करता हूँ दोस्तों, ताकि आपका जितना शॉर्ट से शॉर्ट हो जाए। आपका एग्जाम निकालना है, थोड़ी आपका टेंथ का एग्जाम देना है कि आपको डिटेल में वहाँ लिखना है। ठीक है, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ जितना शॉर्ट हो जाए। ठीक है, इसलिए मैं शॉर्ट से शॉर्ट लिखने का कोशिश करता हूँ, ताकि सिर्फ बोल देता हूँ ताकि आप लोग समझ जाए। और समझना पड़ेगा दोस्तों, अगर नहीं समझेगा तो फिर कैसे होगा, समझना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और पांचवें प्रश्न को देखते हैं।
पांचवा प्रश्न है आपका, मैं दो से तीन वीडियो में कोशिश करूंगा आपका ख़त्म कर दूंगा percentage दोस्तों, रिवीजन वीडियो। उसके बाद आप लोग जिस सब्जेक्ट को चालू करने बोलिएगा, सॉरी जिस ये जिस चैप्टर को चालू करने बोलिएगा वही चालू कर दूंगा, ठीक है। चलिए देखिए पांचवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। पांचवा प्रश्न है आपका, ए अपनी मासिक वेतन का 20% बचाता है, यदि उसका मासिक व्यय 6000 है तो उसकी मासिक बचत क्या है। अब बचत पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है, थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। तो जब भी बात होती है तो 100% में बात होती है। मैं बार बार वो बोलता हूँ दोस्तों कि मैं शॉर्ट लिखता हूँ, शॉर्ट में लिखता हूँ ताकि आप लोग समझने की कोशिश कीजिए और आदत बनाइए शॉर्ट में लिखने का। मासिक वेतन का 20% बचाता है तो उसका खर्च कितना करता है वो, तो 100 में घटा दीजिएगा 100, बीस घटा दीजिएगा तो कितना आएगा, 80 आ जाएगा, ठीक है, 80 आएगा। यदि उसका मासिक व्यय 6000 रुपया है तो 80 बराबर 6000 रुपया, ठीक है, 80% बराबर ये 80% आया, 20% बचाता है तो खर्च कितना करता है, तो 80% खर्च करता है। और यहाँ भी बता रहा है खर्च, तो यहाँ भी खर्च है और यहाँ भी खर्च है, तो 80% बराबर 6000 रुपया, तो 100% बराबर तो 6000 गुने 100 बटा अस्सी। अब काट दीजिए, ये बीस पच्चीस सौ, बीस चौक अस्सी, ठीक है। अब चार से काटिए, पंद्रह चौके साठ और दो जीरो यहाँ दे दीजिए, तो पंद्रह पचे पचहत्तर सौ। अब पचहत्तर सौ आंसर अभी नहीं आया दोस्तों आपका, ठीक है। बोला उसका मासिक बचत क्या है, तो वो तो खर्च कर देता है छः हजार रुपया, तो बचाता कितना है, तो बचत बराबर सात हजार पाँच सौ में आप घटा दीजिए छः हजार को, ठीक है, छः हजार को घटा दीजिए, बराबर आपका आ जाएगा कितना आ जाएगा, पंद्रह सौ। यही आपका आंसर हो गया। सही आंसर क्या है, तो पंद्रह सौ। मैं शॉर्ट में लिखने की कोशिश करता हूँ और आप भी प्रैक्टिस कीजिए शॉर्ट में लिखने का दोस्तों, ठीक है। लंबा नहीं कि सौ में इतना तो एक में इतना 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 लिखिएगा तो फिर एक आप एग्जाम में आप बनाते बनाते जानते हुए भी आप छोड़ के चले आइएगा, क्योंकि आपके पास टाइम नहीं बचेगा, ठीक है। इसलिए शॉर्ट में लिखने का कोशिश कीजिए। चलिए अब देखते हैं छठे प्रश्न को। छठा प्रश्न है आपका, एक चुनाव में दो उम्मीदवार ने भाग लिया, उनमें से एक को 60 परसेंट मत मिले और वह 1600 मतों से जीत गया, तो डाले गए कुल मतों की संख्या क्या है? देखिए सिंपल सा प्रश्न दोस्तों, आप लोग आसानी से अगर पिछला वीडियो देखे होंगे तो बना लीजिएगा और वीडियो को पॉज करके बनाने का कोशिश भी कीजिए, देखिए कि कितना देर में आपका बनता है। तो क्या करता है, एक को 60 परसेंट मत मिले, अगर पहले को इसको 60 परसेंट मत मिले तो दूसरे को कितना मिल गया होगा, तो 40 परसेंट मिल गया होगा। ठीक है, अब इसका अंतर कर दीजिए आप, अंतर बराबर, और 1600 मतों से जीत गया, तो ये जीत हार अंतर को बताता है, हम पहले भी बताए हैं, तो कितना 20 परसेंट। ठीक है, अब इस 20 परसेंट बराबर कितना है 1600, तो 100 परसेंट बराबर, 100 परसेंट बराबर तो 1600 गुने 100 बटा 20। अब इसको काट दीजिए, 20 बटे 100। ठीक है, अब कितना आया, बोला कुल मतों की संख्या, तो 1600 पचे अस्सी सौ यानी आठ हजार। तो सही आंसर क्या आ गया, तो आठ हजार आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बस कुछ नहीं, अंतर करना है और जितना है बस सिंपल है, बीस परसेंट बराबर सोलह सौ, तो सौ परसेंट बराबर सौ में निकाल देना है। चलिए सातवां प्रश्न को देखते हैं, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। चलिए ठीक है, अब देखिए दोस्तों, बोल रहा है एक चुनाव में एक उम्मीदवार जिसे चौरासी परसेंट मत प्राप्त हुआ तथा चार सौ छिहत्तर मतों के बहुमत से निर्वाचित होता है, तो डाले गए मतों की कुल संख्या कितनी है? चलिए ये भी है, सिंपल है, तो चौरासी परसेंट मत प्राप्त होते हैं एक चुनाव में एक उम्मीदवार को। अगर पहले उम्मीदवार को पहले उम्मीदवार को चौरासी परसेंट प्राप्त होते हैं तो दूसरे उम्मीदवार को कितना प्राप्त होगा? तो जब भी होती बात percentage की तो सौ परसेंट में होती है, तो सौ में चौरासी घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह परसेंट। ठीक है, अब इसका अंतर निकाल दीजिए आप। ठीक है, अंतर कितना आ जाएगा, तो अंतर आ जाएगा अड़सठ परसेंट। अब बोल रहा है तथा चार सौ छिहत्तर मतों के बहुमत से निर्वाचित हो गया, तो अड़सठ परसेंट, और बोल रहा है कि डाले गए मतों की कुल संख्या, कुल संख्या जब भी कुल निकलेगा तो सौ में निकलेगा, तो अड़सठ परसेंट बराबर चार सौ छिहत्तर मत, चार सौ छिहत्तर मत, तो सौ परसेंट बराबर, तो चार सौ छिहत्तर गुने सौ, और ये जो है सो नीचे आ जाता है, आप लोग जानते हैं अड़सठ, ठीक है। अब इसको काटिए आप, तो चार से काटिएगा तो सत्रह चौके अड़सठ, और चार से इसको भी काट दीजिए, चार और चार एकम चार, चार नवा छत्तीस, ठीक है, एक सौ उन्नीस आ गया। अब इसको फिर काटिए आप, तो सत्रह सत्ते ये हो जाएगा आपका एक सौ उन्नीस अस्सी, ठीक है। तो अब कितना आ गया, एक सौ सत्ते सात सौ आ गया। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो सात सौ हो जाएगा दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोग पूरा वीडियो वॉच कीजिए दोस्तों, तभी फायदा होगा, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगी। थोड़ा सा देख करके भागिएगा। आठवें प्रश्न को देखते हैं। आठवां प्रश्न आपका, एक गांव की आबादी बीस परसेंट प्रतिवर्ष की दर से घट रही है, यदि दो वर्ष पूर्व इसकी आबादी दस हजार थी तो वर्तमान आबादी क्या है होगी, ठीक है, तो वर्तमान आबादी क्या होगी। चलिए अब देखिए इसको, दस हजार कितना है, दस हजार है, और बीस परसेंट प्रति वर्ष की दर से घट रही है, तो सौ परसेंट में बात होगी, जब भी होगी तो सौ परसेंट में बात होगी। तो जब घट रही है तो इसको हम अस्सी परसेंट कर देंगे, अस्सी बटा सौ, और दो बार बोल रहा है दो वर्ष, तो दो बार लिखेंगे हम अस्सी बटा सौ, बस इतना ही है आपका। अब इसको काट दीजिए आप, ठीक है, दो जीरो दो जीरो दो जीरो दो जीरो, अब कितना बचा, अस्सी गुने अस्सी कितना आएगा, अठी अठी चौसठ और दो जीरो यानी चौसठ सौ। तो सही आंसर क्या आ गया, तो चौसठ सौ आ गया दोस्तों। चलिए मुझे उम्मीद है दोस्तों मैं जो आप लोगों को समझाने का कोशिश कर रहा हूँ आपको समझ में आ रही होगी। चलिए पूरा वीडियो वॉच कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए दोस्तों। चलिए नौवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। नौवां प्रश्न है आपका, यदि एक नगर की जनसंख्या चौंसठ हजार हो और उसमें दस परसेंट वार्षिक वृद्धि होती है तो तीन वर्षों बाद उस नगर की जनसंख्या कितनी हो जाएगी। बस सेम प्रश्न है दोस्तों। देखिए मैं दो दो प्रश्न इसलिए लाता हूं ताकि एक प्रश्न में अगर आपको समझ में नहीं आया तो दूसरे प्रश्न में ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। तो जनसंख्या चौंसठ हजार है, अब चौंसठ हजार आप लिखिए यहाँ पर, ठीक है। अब बोलो दस परसेंट वार्षिक वृद्धि होती है, यहाँ तो बढ़ रहा है, उस समय घट रहा था, तो जब भी percentage की बात होती है तो सौ परसेंट में बात होती है, और वृद्धि हो रही है, वृद्धि हो रही है तो सौ से एक सौ दस हो जाएगा और बटा में सौ हो जाएगा। और तीन बार बोल रहा है, तीन वर्ष, ठीक है, जब तीन बार बोल रहा है तो तीन बार लिखेंगे, एक सौ दस बटा सौ गुने एक सौ दस बटा सौ, बस इतना ही तो है दोस्तों, एकदम सिंपल सा है। चलिए दो जीरो और दो जीरो, ठीक है।
और काटिए, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो, ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो, और ग्यारह का क्यूब कितना होता है? तो तेरह सौ इकतीस होता है। अब चौंसठ से इसको गुना कर दीजिए, अब गुना कर दीजिएगा तो आपका जो है कितना आंसर आ जाएगा, पचासी हज़ार एक सौ चौरासी आता है दोस्तों। आप लोग गुना भागा कर लीजिएगा, ठीक है, पचासी हज़ार एक सौ चौरासी आता है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, तो पचासी हज़ार एक सौ चौरासी होगा। चलिए, मुझे उम्मीद है आप लोग को समझ में आ रही होगी दोस्तों, सिंपल सा है, ठीक है। चलिए पूरा वीडियो वॉच कीजिए। दसवें प्रश्न को देखिए दोस्तों, दसवां प्रश्न आपका, यदि 120 एक संख्या का 20 परसेंट हो तो उस संख्या का 120 परसेंट कितना होगा। अब वीडियो को पॉज कीजिए और बनाने का कोशिश कीजिए, देखो पूरा रिवाइज कर लीजिए, आप लोग पूरा रिवाइज कर लीजिए। 120 एक संख्या का 20 परसेंट है तो 20 परसेंट, देखिए यहाँ भी percentage में दिया हुआ, यहाँ भी पूछ रहा है कि 120 परसेंट कितना होगा। तो 120 एक संख्या का 20 परसेंट है तो 20 परसेंट बराबर 120, और तो हम 120 परसेंट पूछ रहा है, 120 परसेंट बराबर तो 120 गुने 120 बटा 20, ये नीचे आ जाता है। अब काटिए, 20 छके बीस से, अब इसको गुना कीजिए, बरछक बहत्तर, सात सौ बीस, ठीक है, कितना आया तो 720। इसका सही आंसर क्या हो गया, तो 720 हो गया। चलिए अब हम इस तरह भी बना सकते थे, थोड़ा लंबा कर सकते थे। 120 एक संख्या का 20 परसेंट है तो हम एक मान के बनाने लगते तो लंबा हो जाता, लेकिन हम शॉर्ट में बता रहे हैं क्योंकि आप लोग को कंपटीशन में जितना शॉर्ट में बस आंसर आना चाहिए वहाँ पर दोस्तों, फटाफट बना कर निकल जाइए, एकदम कम टाइम में, टाइम बचाना है वहाँ पर आपको, इसीलिए शॉर्ट तरीके से बनाने का आप प्रैक्टिस यहीं से कर लीजिए ताकि वहाँ पर आपको दिक्कत नहीं हो। चलिए ग्यारहवें प्रश्न को देखिए। ग्यारहवां प्रश्न है, एक संख्या का तेरह परसेंट उसी संख्या के पाँच परसेंट से सोलह ज़्यादा है, तदनुसार वह संख्या क्या है। एक संख्या का तेरह परसेंट, अब इसको क्लियर करते हैं, उसके बाद लिखते हैं दोस्तों। देखिए एक संख्या का तेरह परसेंट, ये तेरह परसेंट है और उसी संख्या का पाँच परसेंट, ये पाँच परसेंट है, ठीक है। अब यहीं आप अंतर कर दीजिए, से सोलह ज़्यादा है, कम बेसी ज़्यादा कम, यही हम बताए थे कि अंतर जो है अंतर को बताता है, कम बेसी जो भी है वो अंतर को बताता है। तो अंतर बराबर तेरह में पाँच गया तो आठ परसेंट, और आठ परसेंट बराबर सोलह कितना है तो सोलह, तो सौ परसेंट बराबर।
सोलह गुने एक सौ बटा आठ। अब काटिए, आठ दूनी सोलह और एक सौ दूनी दो सौ। ठीक है, मुझे उम्मीद है दोस्तों आप लोग को समझ में आ रही होगी। चलिए अब एक में मानिएगा, उस तरह मानिएगा बहुत टाइम लग जाएगा। ठीक है, जितना शॉर्ट में बनाइए दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, और मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को शॉर्ट में ही बताने का। इसके बाद आप लोग जो चैप्टर बोलिएगा उसी को मैं शुरू करूँगा, जिसमें आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत होगी। सारे छात्र बताइएगा। चलिए बारहवें प्रश्न को देखते हैं हम लोग। किसी संख्या को 25% कम करने पर 225 प्राप्त होता है, उसमें कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाए ताकि तीन सौ सत्तावन हो जाए। चलिए इसको देखते हैं हम लोग। देखिए दोस्तों क्या है, बोल रहा है एक मिनट। 25% कम करने पर 225 प्राप्त होता है, यानी 75%। 25 घटा दिए 100 में दोस्तों, सिंपल सा है कि जब भी percentage की बात होती है तो 100 में काम होता है। 25% कम कर दिए तो 25% यहाँ कम हो गया तो 75% आया ना दोस्तों। तो 25% कम करने पर 225 प्राप्त होता है, तो उसमें कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी की जाए कि तीन सौ सत्तावन हो जाए। तो 100% बराबर कितना होगा, हमको यह तो जानना होगा। 225 बटा पचहत्तर गुने ए सौ। अब इसको काट दीजिए आप, पचहत्तर तिया दो सौ पच्चीस, तो ये तीन सौ आ गया। और यहाँ बता रहा है कि बढ़ोतरी की जाए ताकि तीन सौ सत्तावन हो जाए। अब देखिए अब वृद्धि कितनी हो गई, वृद्धि वृद्धि हो गया तीन सौ सत्तावन था और यहाँ तीन सौ आया, तो वृद्धि हमारा हो गया कितना, तो सत्तावन, कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ, एक मिनट दोस्तों, ये थोड़ा सा क्वेश्चन में मिस्टेक हो गया है टाइपिंग में। ये सत्तावन नहीं है दोस्तों, ये पचहत्तर है, तीन सौ पचहत्तर है। एक मिनट दोस्तों, तीन सौ पचहत्तर है, ठीक है। चलिए ये तीन सौ पचहत्तर है दोस्तों, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया टाइपिंग में थोड़ा सा। चलिए इसको हम थोड़ा क्लियर कर लेते हैं, नहीं तो इस तरह तो आंसर ही नहीं आएगा दोस्तों। तो तीन सौ पचहत्तर, तो तीन सौ वृद्धि तीन सौ पचहत्तर में तीन सौ, तो कितना हुआ, पचहत्तर की वृद्धि हो गई। अब percentage में जब भी निकालते हैं तो वृद्धि प्रतिशत, वृद्धि प्रतिशत बराबर कितना होगा, तो पचहत्तर, अभी बताए तो शुरू में हम बताए दोस्तों, जब भी percentage निकलता है तो सौ से गुना किया जाता है और बटा तीन सौ।
अब इसको काट दीजिए, ये जीरो ये जीरो, और तीन से काटिएगा इसको तो पच्चीस परसेंट आ जाएगा। तो सही आंसर क्या हो गया दोस्तों, तो पच्चीस परसेंट हो गया। दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दे दोस्तों। और मैं रिवीजन वीडियो इधर जो भी है पूरा करूंगा, उसके बाद आप लोग जो बोलिएगा वही चैप्टर चालू करूंगा, ठीक है। चलिए thank you.